जय माता रानी दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल Radha Krishna Official में। उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय श्री विष्णु ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि गुरुवार के दिन हमें ऐसी कौन-कौन सी गलतियाँ हैं जो हमें नहीं करनी है। अगर आप लोग जाने अनजाने में भी करते हैं, जिसके कारण हमारा बहुत ही बड़ा नुकसान होता है और हमारा गुरु ग्रह भी कमज़ोर होता है। तो अगर आप लोग ये सब गलतियाँ करते हैं तो आज से ही इस गलतियाँ करने से बचें। और कौन सी वो गलतियाँ हैं तो आइए जानते हैं, और वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही उपयोगी हो गया, तो वीडियो को ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करती हूँ। तो सबसे पहले बता दूँ कि खिचड़ी, कभी भी गुरुवार के दिन हमें खिचड़ी ना ही बनाना चाहिए और नहीं खाना चाहिए, ये शुभ नहीं माना जाता है। दाल और चावल एक जगह मिला करके हमें नहीं बनाना है। ऐसे अगर आप लोग बनाते हैं खिचड़ी तो इससे धन की हानि होती है और हमारे घर से सुख समृद्धि ख़त्म होने लगती है और हमें पता भी नहीं चलता है कि हाँ कितने कमा रहे हैं, पता नहीं कहाँ से धन आ रहा है, कहाँ जा रहा है, कुछ पता नहीं चल रहा है। तो जो ये तो जो ये छोटी-छोटी आदतें हैं ना, जो हम जाने अनजाने में गुरुवार के दिन करते हैं, वो अगर आप लोग करते हैं तो उसको आप लोग छोड़ करके देखिए, निश्चय ही आपके घर में सुख समृद्धि और शांति मिलेगी। तो हमें कभी भी गुरुवार के दिन खिचड़ी नहीं बनाना है, भूल से भी नहीं बनाना है। अब चलिए अगली नियम जान लेते हैं। गुरुवार के दिन कभी भी किसी को भी पैसा नहीं देना चाहिए हमें, क्योंकि गुरुवार का जो दिन होता है ना, वो लक्ष्मी का दिन होता है और उस दिन हमें किसी को भी अपना लक्ष्मी नहीं देना चाहिए। तो ये ध्यान रखिएगा, आप अपने अंदर इतना मतलब बना करके रखिए कि अगर कोई आता है मांगने के लिए ना, तो वो ये सोच करके रह जाए कि इसके पास जाएंगे तो गुरुवार के दिन नहीं देगी। क्योंकि जिन लोगों को पता रहता है ना कि गुरुवार के दिन नहीं देना चाहिए और जिसको नहीं पता रहता है, तो जिनको पता रहता है वो ज़रूर जाता है उनके पास में, कुछ ना कुछ उनसे पैसा लेते हैं या चेंज कराने के बहाने ज़रूर जाते हैं उनके सामने। तो अगर आप लोग भी ऐसी गलती करते हैं तो ऐसी गलती हमें नहीं करना है कि गुरुवार के दिन बहुत सारे लोग, मतलब अभी का जो दुनिया है ना, वो बहुत चालाक हो गई है, बहुत आगे निकल गई है। तो हमें इन सभी बातों को ध्यान में रखना चाहिए। अब चलिए अगला नियम जान लेते हैं। तो देखिए, गुरुवार के दिन हमें ज़्यादा साफ सफाई नहीं करनी है, जैसे घर को झाड़ना या पोछा लगाना या बाहर में जो घास फूस जमे हैं उसको मतलब निकालना या लैट्रिन बाथरूम साफ करना, बेसिन साफ करना, ये सब मतलब नॉर्मल ही साफ सफाई कीजिएगा।
लेकिन ज़्यादा साफ़ सफाई मत कीजिएगा, ये सब शुभ नहीं माना जाता है और ये सब अगर करते हैं तो हमारे घर से लक्ष्मी नाराज़ हो जाती है। तो इसलिए गुरुवार के दिन हमें ज़्यादा साफ़ सफाई नहीं करनी है। हो सके तो कपड़ा धोने से भी बचिएगा, कपड़ा भी नहीं धोया जाता है। हम लोग तो नहीं धोते हैं कपड़ा, जो कपड़ा आज पहने हैं तो जेंट्स लोग का तो छोड़ देते हैं, लेकिन लेडीज लेडीज है तो वो भीगा रहता है तो उसको हम खंगार करके डाल देते हैं, लेकिन उसमें सरफ साबुन नहीं लगाते हैं। अगर आपसे भी बचता है तो आप ज़रूर बचाइएगा। और गुरुवार के दिन ही धोबी को कभी भी कपड़ा नहीं देना चाहिए, इससे हमारी लक्ष्मी उसके घर चली जाती है और हमारे घर में मतलब बढ़ंती नहीं होती है। तो इसलिए आप लोग गुरुवार के दिन धोबी को कपड़ा मत दीजिएगा। और गुरुवार के दिन कभी भी धार वाला सामान मत खरीदिएगा, क्योंकि जैसे का चाकू हो जाए, कैंची हो गया, तो ये सब सामान हमें गुरुवार के दिन नहीं खरीदनी है। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। कितने लोग तो गुरुवार के दिन पोछा तो लगा लेते हैं, तो देखिए ना लगाए तो सबसे अच्छा है। अगर आप लगा रहे हैं, मान लीजिए आपके घर में बच्चा है, गंदगी कर दे रहा है, तो फिर आप लोग सादे पानी से लगा सकते हैं, लेकिन उसमें डिटर्जेंट उटर्जेंट नहीं डालना है, लाइजॉल ये सब नहीं डालना है। और जिसका घर मिट्टी का है वो लोग तो गोबर से बिल्कुल ना लिपे और ना ही मिट्टी से लिपे। तो गुरुवार के दिन उसको घर नहीं लिपना चाहिए, नहीं तो हमारे घर से लक्ष्मी नाराज़ हो जाती है। इस पे एक कहावत भी है, तो मैं तो कथा कहूँगी तो लेट हो जाएगा, आप लोग कमेंट करके बताइएगा तो मैं फिर से वो कथा कह के डाल दूँगी। ऐसे मैं एक कथा कह के डाली हूँ, आप लोग चेकआउट कीजिएगा मेरे चैनल पे तो मिल जाएगा। अब चलिए अगला नियम जान लेते हैं। तो देखिए, गुरुवार के दिन आप अपने पति या बेटे को सेविंग करने से या बाल कट करवाने से रोकिएगा, क्योंकि गुरुवार के दिन सेविंग और बाल कट नहीं किया जाता है। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा। और गुरुवार के दिन कभी भी आप अपने घर से कबाड़ी का सामान मत बेचिएगा। और सब दिन में बेच सकते हैं, लेकिन जो इकट्ठा करके कबाड़ी रखे हैं उसको आप लोग कबाड़ी के हाथ में मत बेचिएगा। इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये सब हमारे घर के लिए बिल्कुल भी शुभ नहीं है।
तो, तो बहुत लोग ये भी बोलेंगे कि ये सब बकवास है, ऐसा कुछ नहीं होता है। तो देखिए, नियम धर्म जो बना है वो हमें ज़रूर करना है। अगर आपको मतलब विश्वास नहीं है इन सब बातों पे तो आप ज़्यादा नहीं, दो या तीन गुरुवार के दिन आप आप सिर से नहा करके देखिए। आप अपने घर में या तो मिट्टी का घर है तो उसको लीप करके देखिए या पोछा लगा करके देखिए, आपको दो तीन ही गुरुवार में आपको असर दिखाई दे देगा कि ये बात झूठ है या सच है। और कुंवारी लड़कियों को तो ये सब बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, उनको तो सर भी नहीं धोना चाहिए।
शादीशुदा तो नहीं धोते हैं, लेकिन बहुत लोग बोलते हैं कि कुंवारी लड़कियाँ धो सकती है, तो बिल्कुल नहीं धो सकती है, उनको तो और नहीं धोना चाहिए। और गुरुवार का जो व्रत करता है ना, उसे तो ये सब कार्य बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। तो इस बात का हमें ध्यान रखना है, क्योंकि इन सभी कार्यों को करने से ऐसा माना जाता है कि हमारे घर से गुरु ग्रह कमज़ोर हो जाते हैं, तो ऐसा हमें नहीं करना है। गुरु ग्रह कमज़ोर हमें नहीं करनी है, क्योंकि अगर गुरु ग्रह कमज़ोर हो गया तो शादी विवाह में हमारे घर में रुकावटें आ जाती है। तो हमारे घर में बच्चे की शादी करना है या बच्ची की शादी करना है तो हमें अपना गुरु ग्रह मतलब कमज़ोर क्यों करना। तो ये सब बातों का आप लोग ध्यान रखिएगा। गुरुवार के दिन ज़्यादा साफ सफाई मत कीजिएगा। अब अगला नियम जान लेते हैं कि अगर आप लोग गुरुवार के दिन कुछ खरीदना चाहते हैं आप अपने लिए, चाहे वो कपड़ा हो, जेवर हो या श्रृंगार का सामान हो, तो गुरुवार का दिन सबसे अच्छा माना जाता है, क्योंकि लक्ष्मी नारायण का दिन है। तो उस दिन आप अपने लिए कुछ भी खरीद सकते हैं, श्रृंगार के सामान या कपड़ा, उस दिन नया कपड़ा भी पहन सकते हैं। तो गुरुवार के दिन आप अपने लिए कर सकते हैं, दूसरे के लिए नहीं। ये बहुत ही शुभ माना जाता है। और अगला नियम जान लेते हैं कि सुहागिन स्त्रियाँ कभी भी अपना नोखुन काटे, जैसे गुरुवार, मंगलवार और शनिवार, तीन दिन छोड़ करके बाकी दिन अगर वो लोग अपने हाथ पैर के नोखुन काटती है तो तुरंत उसमें नेल पॉलिश लगाना चाहिए, क्योंकि नोखुन काट के हमें इधर उधर नहीं घूमना है। जहाँ नोखुन काटना है वहीं पे हमें नेल पॉलिश लगा लेना है, तुरंत ही लगा लेना। ये बड़ा ही शुभ माना जाता है। लेकिन हाँ, नोखुन काटिएगा तो शनिवार, गुरुवार और मंगलवार तीन दिन छोड़ करके बाकी दिन में जो भी दिन में काटा जाता है वो दिन में आप लोग काट लीजिएगा, तो तुरंत ही नेल पॉलिश लगा लीजिएगा। ऐसा करने से हमारा सुहाग में वृद्धि होता है। अब अगला नियम जान लेते हैं। तो देखिए, गुरुवार के दिन हमें एक कार्य और नहीं करना है, तो वो क्या है? तो गुरुवार के दिन हमें अपने घर में भूजा कभी नहीं भूजनी चाहिए, ये शुभ नहीं माना जाता है, क्योंकि शनिवार के दिन भूजा भूजा जाता है, लेकिन गुरुवार के दिन चाहे वो बादाम हो, चिवड़ा हो, कितने लोग बालू में भी भूनते हैं, तो वो तो बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। लेकिन हम लोग शहर में रहते हैं तो जियो जो भी नियम है हम अपने शहर में ही करेंगे। तो हमें उस दिन भूजा नहीं भूजनी है और गुरुवार के दिन हमें चोखा नहीं बनाना चाहिए पका करके, चाहे वो टमाटर पकाना हो, आलू पकाना हो, मतलब कुछ भी पकाना हो, तो हमें गुरुवार के दिन चोखा भी नहीं बनाना चाहिए। गुरुवार के दिन हमें पीला खाना खाना चाहिए, जैसे कढ़ी, दाल, सत्तू की लिट्टी, ये सब चीज़ें हमें गुरुवार के दिन ज़रूर खानी चाहिए। आप लोग को अगर हो सके तो गुरुवार के दिन पीला चीज़ ज़रूर खाइएगा।
तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा और ये वीडियो मेरा यहीं तक का था। तो कैसा लगा ये वीडियो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल पर नया हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो का नए नोटिफिकेशन आप सभी के पास में सबसे पहले पहुँचे। और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से मुझे बहुत ही मोटिवेट मिलता है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, ताकि हर कोई को ये जानकारी प्राप्त हो सके कि गुरुवार के दिन हमें कौन से कार्य करनी चाहिए और कौन से कार्य नहीं करनी चाहिए, जिससे हमारे घर की बढ़ोतरी रुक जाती है। तो चलिए दोस्तों, ये वीडियो मेरा यहीं तक का था। तो फिर मिलती हूँ किसी और वीडियो में किसी नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।